आज मैं आपके साथ क्रीम चीज की रेस्पी शेयर करूँगी, आप देख रहे हैं 150 ग्राम, 170 रुपे की आ जाती है, घर में ये बिल्कुल सस्ती बन कर तेयार होती है और बहुत ही अच्छी, एकदम पफेक्ट बाजार जैसी बन कर तेयार होती है, चली शुरू करते हैं, उस फुल क्रीम दूद होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, दूद आप फुल क्रीम ही ले, और अब इसको बॉइल आ जाने देंगे, ये देखी, अच्छी तरह से जब दूद में उबाल आ गया है, उसके बाद गैस का बर्नर आफ कर देना है, उसके बाद ही हमने नेक्स्ट काम करना है, जो हमने विनेगर और पानी का घोल बना कर रखा था, अब उसे थोड़ा-थोड़ा करके एड़ करना है, पहले इस तरह से थोड़ा समयने विनेगर डाला है, और कडची से धीरे-धीरे चलाना है, याद रखिए गैस का बर्नर इस वक्त ओफ होना च जाता है, बहुत जादा विनेगर हमें डालने की जरूरत निया, और हाम विनेगर की जगे आप नीबू का रस भी यूज कर सकते हैं, यह प्रोसेस तब तक रिपीट करते रहें, जब तक अच्छी तरह से हमारे चैना बिलकुल अलग नहीं हो जाता दूद से, आपने देख हमने अब इसको चानना है, उसके लिए एक बड़े बरतन में मैंने चलनी लगा दी है, और चलनी के उपर ही एक कोटन का बिलकुल पतला कपड़ा, और इसमें हमने वो चानना है, बस इसको पूरा ले लेना है इसमें, यह देखे कितनी अच्छी तरह से हमारा दूद फटा ह है, बिलकुल परफेक्टली जैसा हमें चाहिए, और साथ के साथ, नॉर्मल जो पीने का पानी होता है, उससे साथ के साथ हमें इसे वाश कर देना है, ताकि वो विनेगर का टेस्ट ना है, और विनेगर की जगे आप नीबू के रस का भी उस कर सकते हैं, बस उसमें भी जित होते हैं, अच्छी तरह है, वैसे हमें नहीं करना है, और ये जो पानी है, ये वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये बहुत हेल्दी है, बस पांच से साथ मिनट के लिए रखना है, हलका सनी चोड रहे हूँ, ये देखिए, पांच मिनट हो गया है, और आप देख रहे हैं, इसम इसको भी खोल कर देख लेते हैं इसमें मॉइस्चर होना चाहिए यह बिल्कुल ही सुखाना नहीं है यह देखिए बस इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए बस इसे आप मिक्सी के जार में ले ले लेना है और साथ ही हमने बटर इसमें एड करना है बटर मैं इसमें सॉल्ट अगर आप salted butter का यूज नहीं कर रहे हैं तो आप एक पिंच नमक इसमें जरूर एड करें आप देख रहे हैं कि शुरू में मैंने मिक्सी के जार में इसको चलाया तो इस तरह का तयार होगा तो ऐसा ना करें कि इसमें कोई liquid एड कर दे नहीं चम्मत से बस इसको अच्छी तरह से नीचे तक इस तरह से चला दें और इसको फिर दुबारा से ग्राइंड करें यह बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा पर कोई भी liquid हमने एड इसमें नहीं करना है यह देखिए अब एकदम क्रीमी यह बन गया है लग रहा है ना बहुत ही अच्छा क्रीम चीज पर आप देखत होता है अभी तो हमारा एकदम सॉफ्ट लग रहा है तो उसके लिए मैंने इस तरह का कंटेनर ले लिया है और उसमें इस क्रीम को मैं ले लूँगी और यह एकदम पफिक्ट तयार होगा उपर से मैंने स्मूथ कर दिया है और इसको बस इस तरह से ढखकर फ्रिज में रख राग भर के लिए रखा है और यह देखिए अगले दिन मैं दिखा देते हूं कि किस तरह से तयार हो गया है लग रहा है नहीं एकदम बाजार जैसा बस अब आप इसको यूज कर सकते हैं ब्रेड पर लगा कर खाईए या फिर आप इससे चीज केक बनाईए आग आने वाली में तो इसका बहुत जादा जरूरत हमें पड़ती है और आसानी से नहीं मिलता है अब वो प्रॉब्लम नहीं है इतना महिंगा क्रीम चीज खरीदने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आसानी से आप घर में इतना जादा चीज केक बना सकते हैं और वो भी इससे काफी कम कीम